हेलो फ्रेंड्स, मैं sk saini M S C group में एक बार और आपका स्वागत है। और आज हम लोग पढ़ेंगे ट्वेल्थ क्लास के Economics, या हम कह सकते हैं आठ, ट्वेल्व आर्ट क्लास के Economics, या कॉमर्स का Economics, या बी कॉम फर्स्ट ईयर का Economics, या बी ए फर्स्ट ईयर का Economics, इन सभी में इसका जिक्र किया जाता है। इसके पहले हम लोगों ने देखा अर्थशास्त्र का परिचय अध्ययन किया था और अर्थशास्त्र की उत्पत्ति कब और कैसे हुई थी, उसके जनक कौन हैं, बहुत सारी बातों का हम लोगों ने अध्ययन किया था। परिभाषाओं को सभी तरह से हमने बांट दिया था, Adam Smith, Marshall, J K Mehta, Robbins, आधुनिक परिभाषाओं पांचों भागों में इसको बांट करके हमने आपको बताने का प्रयास किया था। तो उसमें कुछ और भी बातें रह गई हैं, अभी लंबा चैप्टर है, इसका हम अध्ययन करेंगे। और पिछले वाले वीडियो का इस वीडियो में हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी डाल देंगे, चाहेंगे तो आप पुनः आप उसे देख सकते हैं। और मेरे साथ आज बने रहिए और मैं आज आपको बहुत ही अच्छे तरीके से माइक्रो और मैक्रो के बारे में हम समझाने वाले हैं। तो देखते हैं कि अर्थशास्त्र की विषय सामग्री को हम कह सकते हैं कि अर्थशास्त्र की विषय सामग्री को दो भागों में बांट देते हैं। नाम सुने होंगे आप, एक व्यष्टि अर्थशास्त्र और दूसरा समष्टि अर्थशास्त्र। यह है व्यष्टि अर्थशास्त्र और दूसरा है समष्टि अर्थशास्त्र। व्यष्टि का मतलब होता है माइक्रो, Microeconomics और ये होता है macro Economics. यानी हम कह सकते हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र की विषय सामग्री को हम दो भागों में बांटते हैं, माइक्रो और मैक्रो। व्यष्टि का मतलब होता है छोटा, सूक्ष्म, स्मॉल, और समष्टि का मतलब होता है बृहद, विशाल, बड़ा। बहुत बड़े अर्थव्यवस्था का जब हम अध्ययन करते हैं तो वो समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आता है। अभी मैं आपको एक एक बिंदु पे नजर डालते हुए इसको क्लियर करने का प्रयास करेंगे कि व्यष्टि क्या है और समष्टि क्या है। ऐसे ऐसे उदाहरण हम देंगे जो आपको क्लियर हो जाएगा। बहुत सारी स्थितियां आती हैं कि समझ में नहीं आता है, लेकिन व्यष्टि और समष्टि आज हम लोग समझने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि जो ये व्यष्टि अर्थशास्त्र का प्रयोग कब और किसने किया था, कहाँ पे हुआ था, उसके बाद हम देखते हैं। तो व्यष्टि अर्थशास्त्र का प्रयोग हम कह सकते हैं सर्वप्रथम इसका निर्माण या इसका प्रयोग करने वाले कौन ऐसे अर्थशास्त्री हैं, यानी हम कह सकते हैं कि व्यष्टि अर्थशास्त्र का प्रयोग या हम कह सकते हैं निर्माण या प्रयोग करने वाले प्रथम अर्थशास्त्री रगनर फ्रीस ने किया था। नाम जान लीजिए, रगनर फ्रीस, ये अर्थशास्त्री का नाम है। यानी रगनर फ्रीस ने सर्वप्रथम व्यष्टि अर्थशास्त्र या Microeconomics या समष्टि अर्थशास्त्र या macro Economics का निर्माण या प्रयोग सर्वप्रथम प्रोफेसर रगनर फ्रीस ने किया था। उसके बाद आज सभी अर्थशास्त्री व्यष्टि और समष्टि का प्रयोग अपनी विधा में करते हैं। अपनी अर्थव्यवस्था का जब जिक्र करते हैं तो वो व्यष्टि और समष्टि दो भाग में बांट करके अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं। व्यष्टि अर्थशास्त्र में आर्थिक मुद्दों का अध्ययन हम कह सकते हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र में, व्यष्टि अर्थशास्त्र में, अर्थशास्त्र में आर्थिक मुद्दों का जो अध्ययन होता है, आर्थिक मुद्दों का अध्ययन लघु, स्मॉल या छोटे इकाइयों में किया जाता है। हम कह सकते हैं लघु या छोटी-छोटी इकाइयों में किया जाता है। समझ गए होंगे आप। अभी और भी मैं आपको समझाने वाला हूं। सबसे पहले आप इसके बाद हमें जानना प्रयास करते हैं कि व्यष्टि एफ रगनर फ्रीस ने इसका प्रयोग किया था और व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आर्थिक मुद्दों का अध्ययन किया जाता है छोटे और लघु स्तर पे। लेकिन आप जानेंगे कि ये माइक्रो और मैक्रो शब्द का प्रयोग कहाँ से कब कैसे आया, थोड़ा सा ये भी जान जाएं, क्योंकि साथ साथ हम छोटे क्वेश्चन को भी साधने का प्रयास करते हैं। तो व्यष्टि अर्थशास्त्र को हम Microeconomics कहते हैं। आप जाने होंगे माइक्रो ये जो है ग्रीक भाषा के, ग्रीक भाषा से लिया गया है। ग्रीक भाषा के किन शब्द से लिया गया है यही तो जानना है। माइक्रोज हम कह सकते हैं माइक्रोज शब्द से लिया गया है, माइक्रोज शब्द से लिया गया है। यानी हम कह सकते हैं Microeconomics ग्रीक भाषा के माइक्रोज से लिया गया है। और यही जो मैक्रो की बात करते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक ग्रीक भाषा के मैक्रोज शब्द से लिया गया है। यानी क्लियर हो गए होंगे कि Microeconomics ग्रीक भाषा के माइक्रोस और macroeconomics ग्रीक भाषा के मैक्रोज से लिया गया है। इसका मतलब होता है लघु, इसका मतलब है लघु, छोटा, या हम कह सकते हैं स्मॉल। इसका मतलब होता है विशाल, हम कह सकते हैं बड़ा, बृहद। जब बृहद स्तर पे अर्थव्यवस्था का अध्ययन हम करते हैं तो वो macro Economics के अंतर्गत आता है, और जब हम सूक्ष्म स्मॉल स्तर पे अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं तो micro Economics के अंतर्गत आता है। अब हम ये देखते हैं कि micro Economics के अंतर्गत किन किन अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं और मैक्रो के अंतर्गत हम क्या करते हैं। इसको हम एक एक पॉइंट करके आपको समझाने वाले हैं, जो क्लियर हो जाएगा माइक्रो और मैक्रोज में क्या अंतर है और आपको जीवन भर भूलने वाला नहीं है। जैसे हम देखते हैं कि व्यक्तिगत उपभोक्ता का जब अध्ययन किया जाता है, यानी हम व्यक्तिगत उपभोक्ता का जब अध्ययन करते हैं, अरे भाई पर्सनल कंज्यूमर की हम बात करते हैं, भाई देश में बहुत सारे उपभोक्ता हैं और बहुत सारे उपभोक्ता को जब हम एक साथ अध्ययन करेंगे, एक ही साथ कि कितने उपभोक्ता हैं, वो समष्टि हो गया। लेकिन जब व्यक्तिगत पर्सनल एक उपभोक्ता की हम बात करेंगे तो व्यष्टि हो गया, सूक्ष्म हो गया, स्मॉल हो गया। व्यक्तिगत उपभोक्ता का अध्ययन करते हैं किसके अंतर्गत? व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत। व्यक्तिगत फर्म की बात करते हैं हम, व्यक्तिगत फर्म का अध्ययन इसके अंतर्गत करते हैं। हम एक उद्योग का बात करते हैं, एक उद्योग का बात करते हैं इसके अंतर्गत, एक उद्योग। अब मैं आपको यह बता देता हूं फर्म और उद्योग में क्या डिफरेंस है, जरा जान लीजिए, नहीं तो आपको कंफ्यूजन होगा, सर यहाँ फर्म ही बोल रहे हैं या उद्योग ही बोल रहे हैं। फर्म जो होता है एक उद्योग की सूक्ष्मतम इकाई होती है और उद्योग जो होता है एक फर्म का बृहत स्वरूप होता है। आइए हम एक छोटे से उदाहरण में आपको समझाने का प्रयास करते हैं। सीमेंट का नाम सुने होंगे, सीमेंट का नाम सुने होंगे। सीमेंट उद्योग, एक सीमेंट उद्योग, भाई सीमेंट उद्योग के अंतर्गत होता क्या है, सारे सीमेंट से घर बनाने का हम प्रयोग करते हैं। तो सीमेंट उद्योग, इसके अंतर्गत आपने देखा होगा कि एसीसी भी आता है, इसके अंतर्गत आपने देखा होगा एसएससी गोल्ड भी आता होगा, इसके अंतर्गत आपने देखा होगा रिलायंस भी आता होगा, इसके अंतर्गत आपने देखा होगा बिरला गोल्ड भी आता है, इसके अंतर्गत यानी बहुत सारे सीमेंट का नाम आप तो जानते ही होंगे, हर घरों में इसकी ज़रूरतें पड़ती हैं। तो ये सीमेंट क्या हो गया, ये उद्योग हो गया। ये क्या हो गया, जैसे मान लीजिए टाटा का हो गया, रिलायंस का हो गया, ये सब क्या हो गया, फर्म हो गया, ये फर्म हो गया। तो हम बात करते हैं कि व्यक्तिगत फर्म, अगर हम केवल एसीसी गोल्ड या एसीसी की बात करते हैं तो पर्सनल हो गया या सूक्ष्म हो गया। केवल इस देश के अंतर्गत सीमेंट उद्योग का ही कारखाना तो नहीं है, इस देश की अर्थव्यवस्था केवल सीमेंट उद्योग से ही तो केवल संचालित नहीं हो रही है। इस देश में बहुत सारे जैसे सीमेंट उद्योग, बिस्किट उद्योग, खाद्य उद्योग, हम कह सकते हैं लौह इस्पात उद्योग, खनिज उद्योग, पेट्रोलियम उद्योग, ये बहुत सारे। तो सारे उद्योगों का जब अध्ययन हम एक साथ करते हैं तो ये हो गया समष्टि। अजय का पर्टिकुलर अगर केवल एक इंडस्ट्री का हम अध्ययन करते हैं, केवल एक उद्योग की जब बात करते हैं, वो हो गया व्यष्टि, यानी छोटा। ओनली फॉर हम सीमेंट उद्योग का अध्ययन करते हैं, हम हम लौह इस्पात उद्योग की बात नहीं करते हैं। जब सारे समूह के उद्योग को एक साथ जब हम अध्ययन करेंगे अपनी अर्थव्यवस्था में, वो समष्टि हो जाएगा। जब ओनली किसी एक उद्योग की बात करते हैं तो वो व्यष्टि हो जाएगा। बहुत सरल शब्द में हम आपको बताना चाहेंगे। तो व्यक्तिगत उपभोक्ता, अरे भाई deoeia शहर है, ये बहुत बड़ा कस्टमर है, यहाँ पे सभी लोग अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए वस्तुओं का उपभोग करते हैं। तो समस्त अगर deoeia की बात करें, deoeia लेवल पे, तो समष्टि हो गया। और deoeia में से मैं, मुझे ही उठा लीजिए, मेरा केवल अध्ययन किया जाए तो मैं व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आ गया। आज समझ में आ गया होगा कि व्यक्तिगत उपभोग, फर्म, एक उद्योग, व्यक्तिगत इकाई की बात करते हैं। चौथे की बात करते हैं हम, अगर व्यक्तिगत इकाई की बात करें तो ये भी किसमें आता है, ये भी आता है micro Economics के अंतर्गत। बहुत सारी बातों का आज हम आज इसका पोल खोल ही देंगे, जिससे आपको हमेशा जो फंसाता है कि व्यष्टि समष्टि क्या है। व्यक्तिगत इकाई, आज मैं उसको एक बहुत बड़ा, जैसे मान लीजिए आपके घर देखे होंगे कि बहुत सा बड़ा कुकर होता है, ये कुकर है और इस कुकर में पूरा एक कुकर चावल बना है, इसको कहते हैं भात बना है, चावल पूरा भरा बना हुआ है।
और इसमें से एक इकाई का अगर आप अध्ययन करेंगे तो क्या हो गया, व्यष्टि हो गया। और समस्त चावल का जब अध्ययन करेंगे एक साथ समष्टि हो गया। आया समझ में? तो व्यक्तिगत इकाई की जब बात करते हैं, जैसे एक डब्बा आप, जैसे एक, एक कैरेट आपने आम खरीद लिया, वो समष्टि होगा। उसमें से एक निकाल करके देखेंगे अच्छा है कि बुरा है, टेस्टी है कि नहीं है, इसका वजन, एक आम की वजन कितना है, सौ ग्राम है कि डेढ़ सौ ग्राम है, पूरा पेटी तो दस के जी है, समष्टि हो गया, समस्त दस के जी है, उसमें से एक इकाई का अध्ययन करते हैं तो व्यष्टि हो गया। सिंपल सी बात है। तो हम देखेंगे व्यक्तिगत इकाई की बात करते हैं। अभी मैं आपको बताता हूं बॉडी सिस्टम को भी एक आधार बना करके, आने दीजिए थोड़ा सा और। तो क्या कहते हैं, यानी हमने देखा कि व्यक्तिगत इकाई की बात करते हैं, विशिष्ट परिवार की बात करते हैं। अगर हम देखें विशिष्ट परिवार, विशिष्ट परिवार आप चाहेंगे तो ये नोट्स भी करते जाएंगे, कौन-कौन हम पॉइंट्स डालने हैं। विशिष्ट परिवार की जब बात करते हैं वो क्या आ जाता है, व्यष्टि के अंतर्गत। और भारत के समस्त परिवार का अध्ययन करिए और समष्टि अर्थशास्त्र में आ गया। अगर आप देखें यानी व्यक्तिगत कीमत की बात करें, व्यक्तिगत कीमत की बात करें यानी पर्सनल प्राइस की बात करें, किसी को मान लीजिए मार्कर दस रुपये में, मेरे लिए मेरे पास पैसे हैं, मेरे लिए बहुत अच्छा है, पर महंगा नहीं है। कुछ ऐसे भी व्यक्ति हैं जिसकी ज़रूरत भी नहीं है और उनके लिए महंगा भी है। बहुत सारे बाज़ार में बहुत महंगे महंगे एप्पल का फ़ोन आता है तो कहते हैं बहुत महंगा है, हमारे लिए नहीं है। भाई हमारे सबके लिए नहीं है। पर्सनल जब किसी व्यक्ति की बात करते हैं तो वो व्यक्तिगत कीमत हमारे, हम, हम कंफर्ट हैं कि नहीं उसको वहन करने के लिए, हम खरीदने के लिए सक्षम है कि नहीं। भाई स-, समाज में तो बहुत सारे एसी भी बिकता है, कूलर भी बिकता है, फैन भी बिकता है, तो कह देंगे कि एसी नहीं बनाया जाए क्योंकि बहुत महंगा है। भाई समूह की बात है ना। लेकिन जब पर्सनल एक व्यक्ति की बात आती है तो उसकी कीमत हमारी औकात फैन में रहने की है, किसी की औकात एसी में रहने की। तो मेरा जब पर्सनल बात किया जाएगा तो मैं देखूंगा कि मेरे ये जेब में आता है कि नहीं, तो फैन मेरे जेब में आता है क्योंकि प्राइस, व्यक्तिगत कीमत मैं उसको कंफर्ट कर सकता हूँ, वहन कर सकता हूँ। तो व्यक्तिगत कीमत व्यष्टि के अंतर्गत आता है और सामूहिक कीमत समष्टि में आ जाता है। मजदूरी की बात करते हैं, मजदूरी, मजदूरी, मजदूरी भी आपका सातवां पॉइंट है मजदूरी भी, क्योंकि एक व्यक्ति की मजदूरी की बात करते हैं, इस देश में मजदूरी की बात करें तो किसी की इनकम पर मंथ तीस हजार है, किसी की इनकम एक लाख है, किसी की इनकम दस लाख के पैकेज पे काम करता है और किसी की इनकम डेढ़ सौ रुपया है। तो हम अलग-अलग पर्टिकुलर अगर बात करते हैं तो मजदूरी, इस देश में मजदूरी कितना जाता है, इस देश में जितने वर्कर हैं उन सबका मजदूरी जोड़ दिया जाए भैया, या इनकम मान लीजिए आज जोड़ दिया जाए, तो राष्ट्रीय स्तर पे अगर व्यक्ति की राष्ट्रीय स्तर की आय बात करते हैं वो समष्टि हो गया। राष्ट्रीय आय, भारत की राष्ट्रीय आय ये है, अब फलाने की राष्ट्रीय आय ये है। भारत की राष्ट्रीय आय पाँच हजार है, हमारा राष्ट्रीय आय पाँच सौ रुपया है। तो हम जब पाँच हजार की बात आती है वो समष्टि हो गया, और जब मेरी केवल बात आए तो क्या हो गया, व्यष्टि हो गया। तो मरी मजदूरी, मजदूरी आय की बात, वही आय भी आय की बात करते हैं, राष्ट्रीय आय समष्टि आ गया, पर्सनल इनकम। अगर नेशनल इनकम भी बात करते हैं तो समष्टि हो गया, और पर्सनल इनकम की जब हम बात करते हैं तो क्या हो गया, वो व्यष्टि हो गया, माइक्रो हो गया। फिर से आय की बात करते हैं, हम व्यक्तिगत उद्योग की भी बात कर सकते हैं। नौवां पॉइंट है पर्सनल इंडस्ट्री की बात करते हैं, यानी व्यक्तिगत उद्योग की बात करते हैं। तो इस तरह से हमने देखा यह व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आता है, यानी हम कह सकते हैं कि व्यक्तिगत उपभोक्ता, व्यक्तिगत फर्म, हम व्यक्तिगत उद्योग की बात करते हैं, व्यक्तिगत इकाई की बात करते हैं, विशिष्ट परिवार की बात करते हैं, व्यक्तिगत कीमत की बात करते हैं, हम मजदूरी की बात करते हैं, हम आय की बात करते हैं, व्यक्तिगत उद्योग की बात करते हैं। इनका क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है किसके अंतर्गत? इन सब का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत। समझ में आ गया होगा। आप देखे होंगे ये शरीर है, ये शरीर छोटी-छोटी सेल्स इकाइयों से मिल करके बना है। मैं डॉक्टर के पास जाता हूँ, कहता हूँ कि डॉक्टर साहब मैं तो बहुत ठीक हूँ, लेकिन पता नहीं कहीं यहाँ बहुत दर्द होता है। कहता अरे हाँ देखने में तो स्वस्थ हैं आप, घबराइए नहीं, हम आपका ईसीजी जांच करा लेते हैं। तो हमारा किसी एक पार्ट की जांच कराएगी ना, यानी हो सकता है कि हार्ट में कोई प्रॉब्लम हो, स्पेशल किडनी की जांच कराई तो स्पेशल किडनी की बॉडी तो है ना एक सेल्स, यानी जब हम विभिन्न सेल्स का अलग-अलग अध्ययन करते हैं वो व्यष्टि है, माइक्रो है।
माइक्रो है। और जब बॉडी का एक साथ देख लेते हैं, हाँ बॉडी ठीक है, लंबाई चौड़ाई मोटाई बहुत अच्छा है, स्मार्ट है, समष्टि हो गया। लेकिन छोटी छोटी इकाइयों का, अब देखिए मेडिकल देने जाते हैं, जब किसी आर्मी उर्मी में जाते हैं, मेडिकल आप फेस करने जाते हैं, तो बहुत सारी बारीकियों को ध्यान किया जाता है, वो व्यष्टि इकोनॉमिक्स के अंतर्गत आता है। माइक्रो छोटी छोटी बातों का भी अध्ययन किया जाता है। एक गांव में 500 लोग रहते हैं, पाँचों सौ के आंकड़े हमने देख लिया तो समष्टि हो गया। लेकिन घर घर जा करके हर व्यक्ति के स्वास्थ्य का जांच करना, घर घर टीका लगाना, ये क्या होता है? व्यष्टि, व्यक्तिगत, सबके घर जाना है, सबको टीका लगाना है, एक एक व्यक्ति का अध्ययन करते हैं हम, ये आता है हमारा व्यक्ति Micro Economics के अंतर्गत व्यष्टि। तो हमने देखा इन बहुत सारे और सारे बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं, मैंने आपको समझाने के लिए कुछ ऐसे पॉइंट्स बताएं जिससे आपको Micro Economics एकदम समझ में आ जाए। तो इन्हीं सब का अध्ययन Micro Economics के अंतर्गत किया जाता है। आइए हम और थोड़ा सा आपको गहराई से बताने का हम प्रयास करते हैं Micro Economics को। और जान लीजिए, कोई ज़रूरी नहीं कि मैं समष्टि यानी समष्टि या macro Economics का जिक्र करूं, इससे जो परे होता है वो सब क्या है समष्टि में। फिर भी मैं आपको एक बार बता दूंगा, उसको भी समझा दूंगा। व्यष्टि अर्थशास्त्र में व्यक्तिगत इकाइयों तथा लघु समूहों की, हम कह सकते हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र में व्यक्तिगत इकाइयों तथा लघु समूह की आर्थिक, हम कह सकते हैं लघु समूह की आर्थिक क्रियाओं का, आर्थिक क्रियाओं का तथा उनके व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। आर्थिक क्रियाओं का तथा उनके व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। समझ में आया? व्यष्टि अर्थशास्त्र में व्यक्तिगत इकाइयों का तथा लघु मतलब छोटे-छोटे समूहों का, समूह की आर्थिक क्रियाओं का तथा उनके व्यवहार का, मतलब व्यक्तिगत इकाई, छोटे समूह किस प्रकार काम कर रहे हैं, कैसे अपने को संतुलन स्थापित कर रहे हैं, उनका अध्ययन हम व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत करते हैं। एक और भी सिद्धांत है कि व्यष्टिवर्ग सिद्धांत में हम इस बात का भी अध्ययन करते हैं कि आर्थिक जीवी, जिसको हम बोलते हैं Economics वर्जिनम, Economics वर्जिनम के विभिन्न कोष सेल, अर्थात इसको जरा हम मिटाते हैं फिर आपको हम समझाते हैं। व्यष्टि अर्थशास्त्र समझ में आ गया होगा ये। यानी एक व्यवहार में हम और कह सकते हैं कि व्यष्टिवर्ग सिद्धांत में हम इस बात का भी अध्ययन करते हैं आर्थिक जीव, हम कह सकते हैं कि आर्थिक, आर्थिक जीवी जिसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक ओरिजिनम, ओरिजिनम यानी जिसको हम बोलते हैं सेल, सेल यानी कोशिका, जिसको हम शरीर की बात करते हैं कोशिका, यानी हम विभिन्न कोश कह सकते हैं, सेल कह सकते हैं, अर्थात अर्थव्यवस्था की विभिन्न इकाई जिसको हम समग्र उपभोक्ता, समग्र उत्पादक, समग्र श्रमिक, समग्र विक्रेता की आर्थिक क्रियाओं का हम अध्ययन सूक्ष्मतम इकाई के रूप में करते हैं। जैसे हम कह सकते हैं ये सेल्स है, मान लीजिए ये आर्थिक जीवी का मतलब हो गया कि जो एक जो अर्थव्यवस्था का सेल, जैसे मैंने बा-, इतना बड़ा बॉडी देखे हो ना, तो छोटे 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 इकाई सेल से मिल करके इस शरीर का निर्माण हुआ है। अरे मकान देख रहे हैं ना, एक एक ईंट को कलेक्ट करके ये मकान बन गया, समष्टि हो गया है। जब एक एक ईंट का अध्ययन करेंगे वो सेल है, कोशिका है, वो व्यक्तिगत है, व्यष्टि है, सूक्ष्मतम है। यानी इस मकान का छोटा इकाई क्या है, ईंट है, ईंट है, उसका हम अध्ययन करते हैं, कोई खराब तो नहीं है, सब अच्छा है ना। तो इसी तरह से देश की अर्थव्यवस्था में, देश की अर्थव्यवस्था में मान लीजिए ये देश है, तो इसकी अर्थव्यवस्था में बहुत सारे ऐसे पूरे देश में छोटे-छोटे रजिस्टर्ड नॉन रजिस्टर्ड संस्थाएं काम कर रही हैं, लोग काम कर रहे हैं, उद्योगें काम कर रही हैं, बहुत सारे कागज उद्योग, लकड़ी उद्योग, लौह इस्पात उद्योग या खाद्यान्न सामग्री उद्योग, बहुत सारे जिसका हम जिक्र नहीं कर सकते, बहुत लंबी चौड़ी अर्थव्यवस्था है। उन सभी का छोटी छोटे सभी का इंडिविजुअल अलग अलग अध्ययन करना, यानी समस्त मजदूर हैं उनका भी अध्ययन करना, समस्त उत्पादक हैं उनका भी अध्ययन करना, यानी सबका अध्ययन करना, विशिष्ट अर्थव्यवस्था में सूक्ष्म अध्ययन हम करते हैं, यानी विशिष्ट व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत हम उसका अध्ययन करते हैं। चलिए हम एक और आपको तरीके से समझाने का प्रयास करते हैं कि ये क्या है। माइक्रोस्कोप विधि से भी इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। प्रोफेसर लर्नर एक ऐसे अर्थशास्त्री हैं जो व्यष्टि अर्थशास्त्र को माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। उन्होंने कहा, आ, कौन सा शास्त्री हैं, प्रोफेसर लर्नर, प्रोफेसर लर्नर ने बताया है, ठीक कहा है, लर्नर ने ठीक ही कहा है कि व्यष्टि अर्थशास्त्र को, यानी हम कहते हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र को माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। यानी हम कह सकते हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र को माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। अरे सूक्ष्मदर्शी, जैसे आप देखे होंगे, आप खाना खाते हैं, अगर खाने को सूक्ष्मदर्शी के पास रख दिया जाए तो बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया आपको मिलेंगे जो आपके शरीर के लिए लाभदायक हैं। उनका अध्ययन करना, यानी उन बैक्टीरिया का भी अध्ययन करना कि खाने में इसकी क्या हमारे लिए ज़रूरत है कि नहीं ज़रूरत है, ज़रूरत है तो ठीक है, नहीं है तो उसको हम अन्य सामग्री के माध्यम से उसको नष्ट करने का हम प्रयास करते हैं। अगर हम माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो जिससे पता चलता है कि आर्थिक जीवी के जो लाखों कोष हैं, जैसे माने इस धारा पे बहुत सारे आर्थिक जीवी माने आर्थिक सेल बहुत सारे ऐसे हैं, जैसे व्यक्तिगत, जैसे व्यक्ति तथा परिवार उपभोक्ता के रूप में हम देखें माइक्रोस्कोप से पूरी अर्थव्यवस्था को देखना, हमको हर हर उद्योग को देखना है, हर उद्योग के अंतर्गत आने वाले फर्म को देखना है, जिसे बॉडी में सारे सेल्स का हमको अध्ययन करना है कि किस सेल्स का काम अच्छा है, किस सेल्स का काम बुरा है, कौन सा सेल्स काम कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो नहीं कर रहा है तो क्यों नहीं कर रहा है, उसका हमको कैसे जिक्र किया जाता है। हम बॉडी ठीक है या जैसे जांच कराने जाते हैं, डॉक्टर बोलता है प्लेटलेट्स आपका बहुत डाउन है, तो प्लेटलेट्स डाउन है यानी हमने शरीर की छोटी इकाइयों का अध्ययन किया, प्लेटलेट्स डाउन, उसकी दवा कराते हैं, प्लेटलेट्स ठीक हो जाता है। उसी तरह से हम समस्त अर्थव्यवस्था के छोटे-छोटे उद्योग के अंतर्गत आने वाले फर्मों का भी अध्ययन करते हैं। अगर वो फर्म ठीक नहीं काम कर रहा है तो उसको हम बूस्टिंग बूस्टर देते हैं, वो ठीक हो जाए। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारी अर्थव्यवस्था को बूस्टिंग सिस्टम दिया गया, सरकार की तरफ से अनुदान दिया जाता है ताकि तुम खड़ा रहो, मरो नहीं। अगर ऐसा नहीं देखा जाता, उन छोटी-छोटी इकाइयों के स्तर पर उसका अध्ययन नहीं किया जाता तो खत्म हो जाता, तो अर्थव्यवस्थाएं खत्म हो जाती है। जिस तरह से छोटी-छोटी सेल से बड़े शरीर का निर्माण हुआ, एक एक सेल टूट के गिरता जाए मकान के, एक एक ईंट गिरता जाए, देखिए मकान गिर जाएगा, देश की अर्थव्यवस्था खत्म हो जाएगी। इसीलिए व्यष्टि और समष्टि को दो भागों में अर्थव्यवस्था को बांट करके हम इसका अध्ययन करते हैं। जैसे लाखों सेल्स के अंतर्गत व्यक्ति तथा परिवार उपभोक्ता के रूप में आता है। हम कह सकते हैं दो तरह के होते हैं, व्यक्ति तथा परिवार उपभोक्ता के रूप में। दूसरा आता है आपका कि व्यक्ति तथा फर्म उत्पादक के रूप में, व्यक्ति तथा फर्म उत्पादक के रूप में, व्यक्ति तथा परिवार उपभोक्ता के रूप में। अरे एक व्यक्ति भी उपभोक्ता हो सकता है, पूरा परिवार भी उपभोक्ता हो सकता है। इन लाखों सेल्स के अंतर्गत, आर्थिक जीवी सेल्स के अंतर्गत बहुत सारे लोग हैं। एक संपर्क जो, जो है एक व्यक्ति या परिवार सबको देखा जाए तो यह विश्व ही एक परिवार है और सब उपभोक्ता है। दूसरा आता है व्यक्ति तथा फर्म, एक व्यक्ति भी उत्पादन करता है और एक फर्म के भी द्वारा उत्पादन किया जाता है, तो उत्पादक के रूप में। कहने मतलब है कि संपूर्ण आर्थिक जीवी के कार्यकलाप का अपना इस अर्थव्यवस्था में किस प्रकार योगदान दे रहे हैं, ये लाखों आर्थिक जीवी का हमें अध्ययन करना है इस माइक्रोस्कोप से कि हमारी अर्थव्यवस्था में ये किस प्रकार योगदान दे रहे हैं। इसको हम कहते हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र। फिर हम नेक्स्ट वीडियो आपका समष्टि अर्थशास्त्र के लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही। आपने देखा होगा व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या है। एक छोटा सा उदाहरण एग्जाम्पल बताते हैं। deoeia में मान लीजिए सीएम साहब को आना हो, और जानते होंगे चीनी मिल ग्राउंड में अक्सर हेलीकॉप्टर को उतार दिया जाता है या पुलिस लाइन में हेलीकॉप्टर को उतार दिया जाता है, कभी-कभी जीआईसी में भी हेलीकॉप्टर को उतार दिया जाता है। तो ये क्लियर होता है कि इन तीनों जगह में कहाँ उतरेगा। मान लीजिए पुलिस लाइन में उतार दिया गया और चीनी मिल में उनको भाषण देना है, तो पुलिस लाइन से लेकर के और चीनी मिल तक है दोनों तरफ की रोड लाइट वाइट सब इतना साफ सुथरा रंग पोत करके एकदम क्लीन कर दिया जाता है और सीएम साहब को कार में बैठाया जाता है, वहाँ लेके जाया जाता है। वहाँ का एनवायरनमेंट भी बहुत अच्छा होता है। सीएम साहब उस रोड को देख करके ये जान जाते हैं कि देवरिया बहुत डेवलप है, बहुत साफ सुथरा है, यहाँ पे किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। ये समष्टि अर्थशास्त्र है कि ऊपर है ऊपर है देख लिहल नहीं, जब तक हम उतर करके पैदल हर गली का जब अध्ययन करेंगे तब देवरिया की बातें समझ में आती है कि देवरिया में कौन सा व्यक्ति, कौन सा मोहल्ला, कौन सा मकान, कौन सी एरिया डेवलप है नहीं है, तो उसको कैसे डेवलप किया जाए। तो माइक्रोस्कोप का मतलब है कि हम जितने भी सेल्स हैं उसको देख करके, छोटी से छोटी इकाइयों को देख करके, यानी आर्थिक जीवी सेल्स हर क्षेत्र को देख करके, इसको पूर्वांचल कहा जाता है कि यहाँ विकास नहीं है। भैया सरकार को ये भी देखना चाहिए कि यहाँ भी किस तरह का इनके इन्वायरमेंट जैसा क्या सुविधाएं दी जाए कि ये भी डेवलप कर जाएं। तो इस तरह से जब हम ध्यान देंगे तो व्यष्टि अर्थशास्त्र, यानी व्यष्टि अर्थशास्त्र वो अर्थशास्त्र है जो जो व्यक्तिगत फर्म हो या इकाई हो या परिवार हो या कीमत हो या मजदूरी हो या आय हो, इन सभी का अध्ययन करना ही व्यष्टि अर्थशास्त्र कहलाता है। तो आज के लिए इतना ही, बने रहिए हमारे चैनल में और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर सब्सक्राइब करें ताकि मैं और भी आपके साथ जुड़ सकूं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।